दोस्तों, शेयर बाजार में काम करने वाला हर एक व्यक्ति ये चाहता है कि वो बाजार से पैसे कमा के निकले, और जब वो बाजार में पैसे कमाने की सोच रहा है ना, तो वो थोड़े बहुत नहीं, वो ज़्यादा पैसा कमाने की सोच रहा है। निफ्टी जितना दे रहा है उतना नहीं, उससे भी ज़्यादा पैसे चाहिए। अब इस वजह से वो काफ़ी सारी ट्रेडिंग करता है, ऑप्शंस में जाता है, बहुत सारी चीज़ें करने की कोशिश करता है। अब कुछ सफल हो भी जाते हैं और कुछ सफल, बहुत से सफल नहीं भी हो पाते। भाई हाल ही में जो हमारा एक्सचेंज का डाटा आया था उसके हिसाब से क्या है, नब्बे परसेंट जो डेरिवेटिव ट्रेडर है वो मार्केट में लॉस करते हैं, सिर्फ दस ही परसेंट पैसा कमा रहे हैं। और उन दस परसेंट में से भी बहुत कम पॉइंट ऐसे हैं, बहुत कम लोग ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं। नॉमिनल पैसा कमाने वाले भी उसमें से सात आठ परसेंट और आ जाएंगे। तो कहने का मुद्दा यह है कि अगर मार्केट से पैसा कमाना है तो मुश्किल चीज़ें ना चुन के क्या आसान चीज़ें चुनी जा सकती है। तो आज की वीडियो में एक ऐसा index निफ्टी का दिखाने वाला हूं मैं आपको जो Nifty 50 से ज़्यादा रिटर्न देता हुआ दिखाई दे रहा है। और अमूमन मैंने ऐसा देखा है कि जितना Nifty 50 भागता है उससे लगभग डबल के आसपास वो भाग जाता है। तो अगर आप <clears throat> तो अगर आप इच्छुक हैं तो वो मैं आपके साथ इंट्रोड्यूस करने वाला हूं आज की वीडियो में। गला थोड़ा खराब है, बीच बीच में खांसी आ रही है, रोक रोक के बोलने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों, तो ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे वीडियो को, जल्दी खत्म करूंगा, जल्दी चीज़ें समझाऊंगा और उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं दोस्तों। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal. पीछे आप देख रहे हैं चार्ट दिख रहा है, चार्ट को इग्नोर करिए, जो चीज़ मैं आपको दिखाने वाला हूं उस पर नजर डालिए, उसका चार्ट भी देखेंगे, उसको कैसे खरीद सकते हैं और खरीद के होल्डिंग में रख सकते हैं वो भी इसी वीडियो में जानेंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से। चलिए सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं वो index है कौन सा जो इस तरीके का काम कर रहा है। तो दोस्तों जो index है वो ये index है जिसको हम कहते हैं Nifty 200 Momentum 30। अब इसका क्या मतलब होता है जरा इसको समझने की कोशिश करिए। नाम में ही इसका फॉर्मूला छिपा हुआ है। नाम क्या है? Nifty 200, यानी जो हमारा Nifty 50 का जो 200 का index है, index मतलब जितने भी इसके अंदर 200 स्टॉक्स होते हैं, उन 200 स्टॉक्स, उन 200 स्टॉक में से 30 स्टॉक ऐसे सेलेक्ट किए जाएंगे जो हाईली मोमेंटम में हो, जो एक अच्छा मोमेंटम दे रहे हो। सिंपल से दोस्तों ये बात है। यानी 200 जो Nifty 50, Nifty 200 के जो स्टॉक्स है, माफी चाहूंगा, Nifty 200 के जो 200 स्टॉक्स है उनमें से 30 ऐसे स्टॉक सेलेक्ट किए गए हैं जो हाईली मोमेंटम में हो। जब आप ट्रेडिंग करने जाते हो तो मोमेंटम वाले स्टॉक ही तो पकड़ते हो ट्रेड करने के लिए कि भाई रिटर्न दे दो जल्दी दे और टारगेट दे जल्दी दे। तो जो रिटर्न आप जल्दी कमाने की कोशिश करते हो ट्रेडिंग में और अपना दिमाग लगाने की कोशिश करते हो, और वो अगर दिमाग नहीं लग पा रहा है, किसी वजह से लॉसेस आ रहे हैं, तो क्या ये index आपके लिए काम कर सकता है? यस, हो सकता है काम कर जाए। तो ये दोस्तों index है और यकीनन आप इसका चार्ट देखेंगे तो आपको मजा आ जाएगा। अभी मैं इसका चार्ट दिखाऊंगा। मेरे पास ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो हम ट्रेडिंग से अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं और वो चीजें बिना कुछ करे अचीव हो रही है, यानी पैसा लगा के छोड़ दो वो अपने आप ही अचीव हो रही है, राइट। चलिए अब इसको जानते हैं कि क्या इसकी मैथोलॉजी है और रिटर्न्स क्या है, इसके रिटर्न्स के बारे में बात करते हैं, मेनली रिटर्न्स के बारे में। चलिए, तो ये दोस्तों इसकी फेस शीट है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ये पूरा आप देख सकते हैं। और ये निफ्टी इंडाइसिस की पूरी एक वेबसाइट होती है जिसमें सारे इंडाइसिस के बारे में डिटेल्स होती है। तो यहाँ पर देखिए डिटेल दी गई है, यहाँ पर रिटर्न्स आप देखिएगा। सबसे पहले ये जो है तीस स्टॉक्स होते हैं, ठीक है। अब तीस स्टॉक्स में से अब अगर आप देखेंगे जो लॉन्च डेट है, जब इसको लॉन्च किया गया था वो अगस्त 25 2020 में लॉन्च किया गया था, यानी कोरोना के बाद जो मार्केट के अंदर <clears throat> पैनिक आया था उस पैनिक के बाद इसको लॉन्च किया गया है। और उसके बाद देखिए जो उसकी बेस डेट है, यानी जहां से कैलकुलेट हो रहा है वो अप्रैल जीरो वन दो हज़ार पाँच से हो रहा है और बेस वैल्यू वन थाउजेंड है, ठीक है। अब बाकी सारी चीजें छोड़ के रिटर्न्स पे आते हैं कि रिटर्न्स कितना दिया है। तो अगर हम बात कर ले बात करें क्वार्टरली की, तो क्वार्टरली देखिए सत्रह परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर हम ईयरली बात करें चालीस परसेंट का रिटर्न दिया है। वन ईयर मतलब हाफ ईयर की बात करें वन ईयर में भी ऑलमोस्ट चालीस परसेंट। पांच साल में अगर हम एवरेज बात करें ट्वेंटी वन परसेंट और टोटल रिटर्न्स की अगर हम बात करें जब से ये शुरू हुआ है लगभग साढ़े बीस percent, twenty point six two percent. Nifty से फार बेटर आपको रिटर्न्स दिख रहे हैं। उसके बाद अगर हम बात करें डिविडेंड यील्ड क्या है, डिविडेंड यील्ड है दोस्तों इसकी डेढ़ परसेंट, डेढ़ परसेंट इसकी है डिविडेंड यील्ड। अगर हम इसको इसमें प्लस कर दें तो टोटल रिटर्न कितना हो गया 22% के आसपास, 22%। अच्छे अच्छे ऑप्शंस ट्रेडर ऐसी स्ट्रेटजीज डेवलप करते हैं कि 2% का महीने का मिल जाए तो बहुत है, राइट। और यही काम आपका ऑन एवरेज ये index कर रहा है, जिसमें कोई दिमाग नहीं लगाना, कोई इसके अंदर एक्टिव इनकम नहीं, एकदम पैसिव इनकम है। हालांकि देखिए मार्केट जो है वो रिस्की है, मार्केट की कोई गारंटी नहीं कि ऊपर जाएगी नहीं जाएगी, लेकिन हम लॉन्ग टर्म व्यू लेके चले तो काफी रिस्क मार्केट में कम हो जाता है। बाकी देखिए मार्केट का जो रिस्क फैक्टर है वो हर जगह है, वो ऑप्शंस के अंदर भी है, वो इसके अंदर भी है। लेकिन चीजें अगर हम नॉर्मल चीजों में अगर हम सोच के चले तो 22% तो ये अब तक देता हुआ आ ही रहा है ना, पांच साल का अगर हम बात करें। अब आगे दे या ना दे वो एक अलग मैटर है, लेकिन अगर आप पिछले पांच साल में ज्यादा दिमाग ना लगा करके इसके अंदर पैसा लगाते तो इतना रिटर्न मिलता, राइट। कितने ऐसे ट्रेडर है जो पिछले तीन या चार साल में इतना पैसा भी कमा पाए, नहीं कमा पाए। तो बात समझने की जरूरत है कि किस तरीके से काम कर रहा है। साथ में अगर इसके स्टॉक्स में दिखाऊं आपको तो इसके दोस्तों आज के टॉप गेनर है।
जिसमें आपको भेल दिख रहा है, टाटा मोटर्स दिख रहा है, डीएलएफ दिख रहा है, पीएनबी दिख रहा है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड दिख रहा है। टॉप लूजर ये देखिए, ये आपको टॉप लूजर दिख रहे हैं। <clears throat> तो इसमें दोस्तों क्या है, जो लार्ज कैप वाले स्टॉक है वो भी ऐड है और मिड कैप वाले स्टॉक है वो भी ऐड है। इसको क्या मतलब है मोमेंटम से, एक मोमेंटम बिल्ड हो रहा है तो वो इसकी एक मेन प्रायोरिटी रहती है। आप इसके सेक्टर देखेंगे तो आपको यहाँ देखिए ऑटोमोबाइल एंड ऑटो कंपोनेंट, ये सेक्टर बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है, मोमेंटम में चल रहा है, इसलिए इसकी वेटेज यहाँ पर ज़्यादा हो गई है। हेल्थ केयर बहुत ज़्यादा अच्छा चल रहा है, फाइनेंशियल अच्छा चल रहा है, कैपिटल गुड्स अच्छा चल रहा है, तो सबसे ज़्यादा वेटेज आपको इन सेक्टर्स में दिखाई देगी। और ये अगर दो साल बाद चेंज हो जाएंगे, हर छः महीने में रीबैलेंसिंग हो जाती है और ये इसको चेंज भी कर देगा। इसके कुछ देखिए ईटीएफ भी लिस्टेड है, अभी मैं बताऊंगा कि कौन सा ईटीएफ अवेलेबल है। तो यहाँ दोस्तों आपको index के बारे में काफी हद तक जानकारी मिल गई है। अब एक बार चार्ट पे देखते हैं कि क्या रिटर्न्स ये देते हुए आ रहा है। दोस्तों निफ्टी ने हाल ही में एक ब्रेकआउट दिया था, उस ब्रेकआउट को एक बार कंसिडर करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि आप देखेंगे निफ्टी ने अभी हाल ही में एक ब्रेकआउट दिया था जिसमें मार्केट बहुत तेज भागा था और ये ब्रेकआउट आया था 19,000 से ऊपर, इसने 19,000 को क्रॉस करा था और स्ट्रेट फॉरवर्ड धीरे धीरे करके 22,000 इसने टच करा था। ठीक है, 22,000 इसने टच करा था, लगभग 3,000 पॉइंट्स की इसमें रैली आई थी और ये 3,000 पॉइंट्स लगभग कितना होता है, 15% होता है निफ्टी का ऑलमोस्ट, यानी 15% के आसपास निफ्टी हाल फिलहाल में अभी के अभी भागा था। अब यही चीज हम कंपेयर करने वाले हैं index से, जो हमारा <clears throat> Nifty 200 Momentum 30 Index है। जैसे मैं इस दोस्तों index को लगाता हूं, <clears throat> इसने भी देखिए एक ब्रेकआउट दिया था, ये ब्रेकआउट देखिए यहां पर आया था, ठीक है, उस समय ये ट्रेड कर रहा था लगभग 21,000 के आसपास, ठीक है, और करंटली देखिए कहां ट्रेड कर रहा है, करंटली देखिए <clears throat> 28,700 के आसपास कर रहा है, <clears throat> 28,700 के आसपास दोस्तों ट्रेड कर रहा है। तो राउंड फिगर में मैं 29,000 मान लेता हूं, ठीक है, क्योंकि 29,000 टच करके आया, बस अभी थोड़ा नीचे गया है, तो ऑलमोस्ट 29,000 और ये देखिए 21,000। अगर आप इसका रिटर्न वहां जाके मैनेज करेंगे, वहां जाकर के देखेंगे तो आपको पता लगेगा कितना रिटर्न दिया है। तो अभी इन्हीं कुछ महीनों में, यानी इन्हीं कुछ 5-6 महीनों की अगर हम बात करें तो ये रिटर्न दोस्तों ऑलमोस्ट दिखाई दे रहा है 30% के आसपास, 30%। तो यहां पर देखिए ये मई के बाद जो रैली आई थी उसको हम कंसीडर कर रहे हैं, जो मई के बाद ये रैली आई थी, मई और अगस्त के बिल्कुल बीच में 30% के आसपास का रिटर्न है। अब एक इंपॉर्टेंट फैक्टर जो मुझे थोड़ा सा सोचने में मजबूर करता है, अगर आप देखेंगे कॉन्टिन्यूसली ऊपर जा रहा है, कोई खास करेक्शन इसने नहीं दी है। देखा जाए तो उसकी एक एक कैंडल की करेक्शन ही बहुत बड़ी है अगर वीकली हिसाब से बात करें, लेकिन फिर भी ये कॉन्टिन्यूसली अभी भी हाईएस्ट पॉइंट पर है, ठीक है ना, हाईएस्ट पॉइंट पर है ये अभी भी जो ट्रेड कर रहा है। और अगर हम निफ्टी की बात करते हैं, अगर हम निफ्टी लगाते हैं, निफ्टी लगा लो चाहे सेंसेक्स लगा लो, कोई खास फर्क पड़ता नहीं, लेकिन अगर हम निफ्टी लगाते हैं तो हमें पता लगेगा कि हाल फिलहाल में <clears throat> आ, निफ्टी <clears throat> हाईएस्ट पॉइंट पे नहीं है, थोड़ा सा डाउन भी गया था और बीच पर कहीं स्ट्रगल कर रहा है, ये हमें दिख रहा है, लेकिन वो कॉन्टिन्यूसली आपको हाईएस्ट पॉइंट पे दिखाई दे रहा है। तो देखा जाए कि जो मोमेंटम है वो मोमेंटम इतना स्ट्रांग होता है कि उसको नीचे आने में भी कई बार तकलीफ होती है। वो मोमेंटम में बिल्कुल एक बहता हुआ चले जाता है स्टॉक और भागता हुआ चले जाते हैं। तो ये दोस्तों इस index का बेनिफिट है। अब दोस्तों इसकी जो भी आपको रिसर्च करनी है, जो भी करना है पहले कर लेना। मैं बिल्कुल आपको इन्वेस्टमेंट के एडवाइस नहीं दे रहा, मैं सिर्फ कंपेयर कर रहा हूँ index को, क्योंकि कहीं सेबी वाले एक्सचेंज वाले मुझे ना पकड़ रहे कि भाई एडवाइस कैसे कर रहे हो, ऐसे कैसे बता रहे हो, तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ लो पहले। अब हम बात कर रहे हैं कि अगर इसको खरीदना चाहे तो तरीके क्या है खरीदने के। दोस्तों तरीके ये है कि एक तो आप ईटीएफ ले सकते हो, किसी को अगर लेना है तो ये इसका ईटीएफ है और ये थोड़ा सा इसका सिंबल जो है मो मोमेंटम करके है, मोतीलाल ओसवाल का आ, मो मोमेंटम, ठीक है ना, मोतीलाल ओसवाल यानी एम ओ फिर मोमेंटम, वो डालोगे तो ये लगभग 57.8 का चल रहा है, 85 का चल रहा है। अगर हम उसी की बात करें जो हाल फिलहाल में जो रिटर्न्स दिया है उस रिटर्न्स के हिसाब से हम कैलकुलेट करें तो यहाँ देखिए <clears throat> फोर्टी टू रुपीज़ फिफ्टी पर था ये चार महीने पहले और अब ये ट्रेड कर रहा है 57 का। तो आप इसको बिल्कुल स्टॉक्स की तरह ही <clears throat> ट्रीट करिए, इसकी कोई एक्सपायरी नहीं होती और जितना आपको होल्ड करना है होल्ड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। फोर्टी टू पॉइंट फिफ्टी पे खरीदा, 57 पे चार पाँच, चार पाँच महीने में ये पहुंच गया। रिटर्न्स आप देखेंगे वही रिटर्न्स जो अभी हमने कैलकुलेट कर रहे थे, लगभग 30% के आसपास का रिटर्न आपको इसमें दिखाई दे रहा है। तो जितना index भागेगा उतना ही ये ईटीएफ भागेगा। कितने भी इसमें पैसे लगा सकते हो, कितने दिन के लिए भी होल्ड कर सकते हो, राइट। तो इस तरीके से ईटीएफ के थ्रू आप इस index में पैसा लगा करके छोड़ सकते हो अगर आप इच्छुक हो, आपके फाइनेंशियल एडवाइजर ने आपको परमिशन दे दी है। तो ये था दोस्तों index. उम्मीद करता हूं कि इस तरह के index की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इन फ्यूचर भी मैं कुछ ऐसे index आपके साथ शेयर कर सकता हूं जो इस तरीके के और, और भी बेटर रिटर्न्स आपको देते हुए दिखाई दे रहे हैं।
और अगर आपको आ, किसी म्यूचुअल फंड कंपनी से इसको खरीदना है तो वो भी कर सकते हो, वहाँ भी ये अवेलेबल हो जाएगा। वहाँ पर एक index और आजकल काफ़ी फेमस हो रहा है 150 मोमेंटम वाला, तो वो भी अवेलेबल है, ये भी अवेलेबल है, तो वहाँ भी आपको मिल सकता है। बाकी सिंपली अगर आपको खरीदना है बिना किसी ब्रोकरेज के तो FYERS में आप अकाउंट खुलवा सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, उसमें कोई ब्रोकरेज नहीं लगेगा। आप कितना मर्जी इसको खरीदो होल्डिंग्स में और कितना मर्जी बेचो। आप अगर होल्डिंग्स पे खरीद रहे हो तो जीरो ब्रोकरेजेस है, कितने पैसे का भी खरीद लो, कोई आपसे FYERS इसके ऊपर ब्रोकरेजेस नहीं लेता है। तो उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है, आप जा करके इसको एंजॉय कर सकते हैं। बाकी मैं बहुत अच्छे से दोस्तों रेगुलर वीडियोस की तरह नहीं समझा पाया, क्योंकि जितनी देर ये वीडियो बनी है शायद मैं पार्ट को स्किप कर रहा हूँ, लेकिन पचास बार खांसा हूँ बीच में, अभी भी खांसी आ रही है, लेकिन बहुत गले में दर्द है और वीडियो बनानी ज़रूरी है क्योंकि <clears throat> जो शेड्यूल है वो एवरी ऑल्टरनेटिव डे का चल ही रहा है वीडियो का, तो वो मैं नहीं तोड़ना चाहता। तो यही था दोस्तों आज की वीडियो में, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।